दोस्तो अगर हमारी वीडियो पसंद आती हैं तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके और इस रेड़ वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब हो जाएं और बैल आइकन आएगी उसे भी दबा देना हेलो व्रेंट्स कैसे आप सब लोग दोस्तो मैं विशाल आप सब का स्वागत करता हूँ आप ही के चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होंगी पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बैल आइकन को दबाना ना भूलने ताकि आ हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करें जब भी हम कोई नए वीडियो बनाया करें तो दोस्तो आज की जो वीडियो है आपके लिए जानना बहुत जरूरी है क्या है वो चीजें जो आपको गूगल प्ले पे सर्च नहीं करनी है तो दोस्तो सबसे पहले दो मैं विश सब्सक्राइब कर लेना ध्यान से वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजेगा कमेंट कीजेगा ओके दोस्तो अब दोस्तो मैं आपको बताने बाला हूं कुछ ऐसी चीज है जो आपको गूगल पे कभी भी सर्च नहीं करनी चाहिए इन केस अगर आप सर्च करते हैं तो इसके लिए हम सॉलुशन पाने के लिए एक चीज को सर्च करते हैं और उस चीज को अगर हमें सर्च करनी तो उसके लिए हमें जरुवत होती है गूगल की ओके दोस्तो तो ऐसी क्या चीज़े हैं जो हमें गूगल पे सर्च नहीं करनी चाहिए इन केस अगर हम करते हैं तो ह मुसीबत पढ़ सकते हैं तो पहली चीज है दोस्तों बाउम बनाने की विदी ओके दोस्तों कैसे मैं आपको बताता हूं जैसे कि दोस्तों अगर सर्च करते हैं Google पर तो मेरी आईपी ट्रैक हो जाएगी और मैं ये सारी चीज़ें सर्च नहीं कर पाऊंगा लेकिन मेरी जो आईपी है वो ट्रैक हो जाएगी साइवर क्राइम में और मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फच सकता हूं क्योंकि ये सारी चीज़ें अगेंस दे लौ आती हैं दोस्तों बहुत सारी कंट्री ऐसी भी हैं जहां पर स्पेशल कीवर्ड ओल्लेडी स्पेसफाय रहते हैं कि अगर ऐसी कुछ चीज़ें में सर्च करूंगा कीवर्ड से रिलेटेड तो मेरी आईपी डिटेक्ट हो दोस्तों तो ऐसी चीज़ों से आपको हमेशा बचके रहना है और ये बॉम बनाने की विद्धी इन सबसे आपको दूर रहना और सर्च बिल्कुल भी नहीं करना है और ऐसी चीज़ें को आप यूट्यूब पे भी अगर आप सर्च करेंगे तो आप सर्च नहीं कर दूसरी चीज़ जो है वो है आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन ओके दोस्तों दोस्तों गूगल ने आज की तारिक में बहुत जादा तरकी कर लिया बहुत जादा आर्टिविशल इंटेलिजन्स इनका बहुत स्ट्रॉंग हो चुका है आपकी बहुत सारी डीटेल इनके पा तो इस सब चीजों से आपको बचके रहना है आप यहां पर शेयर ना ही करें शेयर दोस्तों जो चीज इंपॉर्टेंट है वो करनी पड़ी जैसे जीमेल के लिए आपको आपकी डेट अवर्थ वगरे यह सारी चीज़ डालनी पड़ती है ओके दोस्तों लेकिन अगर आप एड्रेस वगरे ऐसी चीज़े यहां से सर्च करते हैं गूगल पे तो आप बिल्कुल मत कीज़ेगा यह सारी चीज़ आपकी ट्रेक होती है और इसके लिए थर्ड पार्टी एजिंसी बहुत सारे आपको फॉलो करती है आपको ट्रेक करती है और आपके इन्फोर्मेशन को गैट करके, कलेक्ट करके और यह आपको बहुत जादा तरीके से मुसीबत में फसा सकते हैं और बहुत सारे सर्वे वगेरा क्रियेट होके आपको इन्फ्लूएंस कर सकते हैं यह ओके दोस्तों तो इन सारी चीज़ों से आपके बचके रहना है दोस्तों बहुत सालों पहले बहुत साल तो नहीं तकरीबन दो-तिन साल पहले ही Facebook पे भी एक बहुत बड़ा इलजाम लगा था Facebook के CEO Mark Zuckerberg पे कि उन्होंने भी बहुत सारी information सारी get करके किसी third party को बेची थी हाला कि prove हुआ कि नहीं ये बात अलग है लेकिन ऐसी चीज़ों को अगर कोई third party agency get करती है तो वो आपको influence कर सकती है उससे ओके दोस्तो तो इन सारी चीज़ों से आप बचके रहिएगा ऐसी चीज़ों को search ना कीजिएगा ओके दोस्तो अब दोस्तो बात करते हैं 3rd क्या ऐसी चीजißt टीरे बीपता मरणाय की आप सेर्च करते हैं कोई Dakota Cancer अब इस कीज मैं पता किया गया है कि आप इस से बहुत सारे लोग इस चीज को सर्च करते हैं Google पे कि आप क्या ऐसा खा सकें जिससे आप कैंसर से बच सकें ओके दोस्तों तो इन सारी चीजों से बचने के लिए आप ये कता ही ना अपना हैं कि आप Google पे सर्च करने लग जाएं किंको सारी लोग ऐसी ऐसा सारी सर्च करते हैं तो ये चीज आपको भी कुछ क्श鉄塔 निए पर चोथा सजेशन आपको किया सार्च नहीं करना है हेल्थ प्रॉबलम्स आपको कभी है गूगल पर सेर्च नहीं करना है क्योंकि दोस्तों यहां पर अगर आप सेल्ट करते हैं तो दोस्तो यह चीज बहुत बड़ी एफेक्ट कर सकती है क्योंकि गूगल पे जितनी अच्छी चीज़ा होती है गूगल पे तो आप सिर्फ सर्फ करेंगे बहुत सारी चीज़ा ऐसे आती है जो वाकई में काम की होते हैं लेकिन उससे जादा 30% अच्छी होंगी 20% अच्छी होंगी तो 80% बुरी चीज़ा होंगी जिनके बारे में कोई तथ्य नहीं होगा जिसका कोई बिल्कुल भी इलाज नहीं होगा कहने से मतलब है कि आप जो सर्च करेंगे बिल्कुल उसके अपॉजट चीज़ा मिलेंगी ओके दोस्तो तो यह चीज़ा आपको बिल्कुल भी सर्च नहीं करनी है ओके दोस्तो यह चीज़ आप बिल्कुल भी अवाइट कीज़ेगा हम एल्थ प्रॉब्लम से अलेटेड गूगल पर कूछ सर्च नहीं कीज़ेगा एक बात करते हैं, ऐसे कॉनसी चीज़े है, जो हमारे 5- вполне नबर पे आती है, जो आपको बिलकुल सीर्च नहीं करनी है, जो की है, How To Award a Child, दोस्तों, ये चीज़े आपको बिलकुल सीर्च नहीं करनी है, क्योंकि आज की डेट में, बहुत सारे लोग इस चीज से related बहुत सारे search होते हैं क्योंकि बहुत सारे survey में ये पता किया गया about a child के लिए बहुत सारे चीजें Google पर search होते हैं लेकिन आपको ये search बिल्कुल नहीं करनी हैं क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आप track हो सकते हैं तो आप इसके लिए gynecologist की सला ले सकते हैं और अपने आप से आप doctor मत बनियें Google पर ये सारी चीज़े सर्च नहीं किजिए क्योंकि बहुत सारी sites ऐसी हैं जो ऐसा बताती हैं कि आप सिर्फ पपाया खाके ही अबॉट कर सकते हैं जो की गलत तरीका है gynecologist बिल्कुल इस बात की पुस्टी नहीं करते हैं हाला कि effect हो सकता है थोड़ा बहुत कुछ पढ़े लेकिन पूरी तरीके से ये affected नहीं है तो इस चीज के लिए बिल्कुल लोग बना करते हैं कि गूगल पर ये सीज आपको सर्च नहीं करनी है तो हमारी एक और चीज आती है जिसको आप गूगल पर बिल्कुल सर्च नहीं करें जो की है चाइल्ड पॉन दोस्तो आज की दुनिया में बहुत सारे लोग पॉन अडेक्टेट होते हैं और कुछ लोग इतने ज्यादा अडेक्टेट हो जाते हैं जो ऐसी चीज inception को सर्च करने लग जाते हैं जिसे बोलते हैं फोर्स पॉन बोलत is जिसे चाइल्ड पॉन बोलता है यह सारी चीज़ आपको बिल्कुल भी सर्च नहीं करते हैं इनकेश अगर आप ऐसी चीजे सर्च करते हुए पकड़े जाते हैं आप एक केस हो सकता है और यह केस लीगली आप पे होगा आप इसके लिए इस पर बच भी नहीं सकते अगर आपकी ट्रेक हो जाती है तो आप यह सारी चीजें बिल्कुल भी सर्च ना करें तो बैटर रहेगा तो दोस्तो कुछ चीजे मैं आपको पताई हैं यह छह चीजे तो होफफुल ही आपको समझ में आव किस तरीके से आप इन सब चीजें को सर्च नहीं करेंगे और इनकेस आप सर्च करेंगे तो आप अपनी चीजें के रिस्पॉंसिबल खोद होंगे तो अफ़क्तों यह सारी चीजे आप इस convenient नहीं got और से मैं आयोगी आची वीडियो तरी information के साथ तब तक के लिए Bye दोस्तो